नमस्कार, Indiavoice देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवम दुबे। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे अब बड़ी खबर के साथ। उत्तरकाशी की घटना पर सीएम पुष्कर सिंह धामी सख्त हो गए। जनपद उत्तरकाशी में मस्जिद को लेकर बीते रोज हुए बवाल पर अब सरकार सख्त हो गई है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इस मामले में जिला प्रशासन को पुनः दस्तावेज चेक करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि उनके पास शिकायत आई है, इसलिए उनके द्वारा जिला प्रशासन को यह निर्देश दिए गए हैं कि मस्जिद या उसके आसपास की जमीनों से जुड़े हुए दस्तावेज, सभी दस्तावेज दोबारा से जांचे जाएं, जिससे सच्चाई का पता चल सके। आपको यह बता दें कि उत्तरकाशी में मस्जिद को गिराने की मांग को लेकर पिछले दिनों संयुक्त धर्म रक्षा संगठन की तरफ से जन आक्रोश रैली निकाली गई थी, जिसमें नौ पुलिसकर्मी सहित सत्ताईस लोग घायल हो गए। इस घटना के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बीते रोज उत्तरकाशी जनपद का दौरा किया और वहां पर पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिए थे।
रजत जयंती, रजतोत्सव और दीपावली के शुभ अवसर से जो हमारा पूरे राज्य के अंदर स्वच्छता अभियान चलाया गया था और उसी कड़ी में आज आ, कल हमारा राज्य स्थापना दिवस है और कल राज्य स्थापना के चौबीस वर्ष पूरे हुए हैं। उससे ठीक एक दिन पहले आज जो स्वच्छता का अभियान, श्रमदान का अभियान पूरे राज्य के अंदर चलाया जा रहा है। इस अवसर पर हमारे शहरी विकास मंत्री आदरणीय प्रेमचंद अग्रवाल जी, इस क्षेत्र के हमारे लोकप्रिय विधायक आदरणीय खजानदास जी, धर्मपुर क्षेत्र के लोकप्रिय विधायक आदरणीय विनोद चमोली जी, हमारे निवर्तमान मेयर भाई सुनील उनियाल गामा जी, हमारे शहरी विकास विभाग के सचिव श्री मुकेश झा जी, जिलाधिकारी श्री सबिन बंसल जी और नगर निगम के हमारे अधिकारी श्री गौरव जी और सभी उपस्थित।
तो देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मुख्यमंत्री आवास में आईएएस एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने मुलाकात की। इस दौरान आईएएस एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने कई विषयों पर बातचीत भी की। आईएएस एसोसिएशन द्वारा बीते दिन सचिवालय में शासन के वरिष्ठ सचिव आर मीनाक्षी सुंदरम से हुए दुर्व्यवहार के मामले पर नियम अनुसार वैधानिक कार्रवाई किए जाने का आग्रह किया गया और आईएएस एसोसिएशन द्वारा शासन में सुरक्षित कार्यप्रणाली में विकसित किए जाने को लेकर भी मुख्यमंत्री से निवेदन किया गया।
और एसोसिएशन द्वारा जमीनी स्तर पर कार्य कर रहे अधिकारियों और सचिवालय कर्मचारियों की सुरक्षा पर भी खास रूप से ध्यान दिए जाने का आग्रह किया गया। मुख्यमंत्री ने सभी को प्रभावी ढंग से नियमानुसार बिना किसी दबाव के कार्य करने की बात कही। वहीं सीएम धामी ने कहा कि हम सभी को राज्य की जनता के लिए कार्य करना है। I P S I A S association द्वारा रखी गई मांगों को गंभीरता से लिया जाएगा। तो मुख्यमंत्री ने आई ए एस एसोसिएशन को आश्वासन दिया है कि आपकी जो भी आ, मांगे हैं उसे बहुत ही गंभीरता से लिया जाएगा और हम सब को मिलकर राज्य की बेहतरी के लिए आ, काम करना है। और ये पूरा मामला जो है वो सचिव से अभद्रता आ, करने को लेकर नाराजगी आ, हुई है और आई ए एस एसोसिएशन इससे नाराज है और मुख्यमंत्री से मुलाकात की। इस खबर पर हमारे साथ हमारे सहयोगी अभय कैंथुरा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। अभय, जिस तरीके से आर मीनाक्षी सुंदरम के साथ बाता कहनी हुई और ये पूरा बवाल हुआ, ये बवाल अभी थमने का नाम नहीं ले रहा है और आई ए एस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री से भी मुलाकात कर ली है। क्या कुछ बातचीत की गई, क्या समस्या का समाधान निकलने की संभावना दिखाई दे रही?
देखिए, अभी इस पूरे मसले पर अगर हम बात करें तो मामला और उलझता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ पुलिस की जांच शुरू हो चुकी है, दूसरी तरफ अब ये कह सकते हैं कि इस पूरे मामले पर चाहे वो सचिवालय संघ के अधिकारी हो या कर्मचारी हो, वो एक लामबंद होते हुए नजर आ रहे हैं। कल देर शाम ये कह सकते हैं कि आई ए एस एसोसिएशन की तरफ से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मुलाकात की गई, मुख्य सचिव राधा रतूड़ी से मुलाकात की गई और सचिवालय में इस तरीके के अभद्र व्यवहार करने वाले लोगों पर पाबंदी लगाने की मांग की गई, उनके ऊपर कार्रवाई करने की मांग की गई। जबकि दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर यह कह सकते हैं कि बॉबी पवार ने जो अपना बयान जारी किया उसमें साफ तौर पर उनकी तरफ से कहा गया कि ऐसी को ऐसा कोई प्रकरण नहीं है जिस प्रकरण के चलते उनके ऊपर इस तरह का दबाव या इस तरह की कार्रवाई करने की बात यहाँ पर की जा रही है। उनके द्वारा पूर्व में ही संबंधित अधिकारी को और भ्रष्टाचार अधिकारियों पर कार्रवाई करने के बात यहाँ पर कही गई थी और कहा गया था कि अगर भ्रष्टाचार अधिकारियों भ्रष्टाचारी अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होती है तो फिर संगठन की तरफ से उनके खिलाफ यहाँ पर हल्ला बोला जा सकता है। उसी संबंध में बातचीत करने के लिए यहाँ पर गए थे और जिस प्रकार से इस पूरी कार्रवाई में जो नया तथ्य सामने निकल कर आ पा रहा है, जो आरोपी की तरह यह कह सकते हैं कि प्रभावितों की तरफ से जो शिकायती पत्र पुलिस को दिया गया उसमें कहा गया है कि संबंधित जो बेरोजगार संघ के अध्यक्ष यहाँ पर सचिव से मिलने के लिए आए थे, वो किसी टेंडर को लेकर अपना दबाव यहाँ पर बनाना चाहते थे, जबकि बेरोजगार संघ के अध्यक्ष की तरफ से इस बात को पूरी तरह से खारिज किया गया और सचिवालय में जो सी सी टी वी फुटेज है जो सुरक्षा से महत्वपूर्ण होता है, उन सभी की तलाशी की मांग यहाँ पर की गई है। तो समझा जा सकता है कि मामला सुलझने के बजाय और उलझता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म
और आज दोपहर बाद से ही सचिवालय संघ के कर्मचारियों ने कार्य बहिष्कार का ऐलान यहाँ पर किया और अभी उनकी जो बैठकें हैं, उस बैठकों का दौर उनका यहाँ पर चल रहा है। आगे की रणनीति बनाने के लिए कहा जा रहा है कि अगर आरोपी के खिलाफ कोई कार्रवाई यहाँ पर नहीं होती है, नियमों सुरक्षा के जो नियमों उन नियमों में बदलाव नहीं होता, तो फिर आने वाले दिनों में जो सचिवालय संघ के जो कर्मचारी हैं वो अपना आंदोलन और जारी रखेंगे। जी
हम्म अबे कल जो हुआ, बीते दिन जो हुआ आर मीनाक्षी सुंदरम और बॉबी पवार के बीच में जो घटना हुआ, उसके आ, कुछ देर बाद बॉबी पवार का एक बाकायदा वीडियो भी आता है। वो कहते हैं ऐसा कुछ नहीं हुआ था, आ, फालतू में जो है वो रायता गढ़ा जा रहा है, अगर ऐसा कुछ हुआ है तो सी सी टी वी कैमरा जो है वहां पर लगा हुआ था, उससे सब साफ हो जाएगा। उसके बाद कांग्रेस का भी समर्थन उनसे मिला कि भाई देखिए, आम जनता अगर अधिकारियों से खुलकर बातचीत नहीं करेगी तो लोकतंत्र कहां रह गया। सवाल यह है कि यहां आई ए एस एसोसिएशन इस बात को अपनी बेइज्जती मान रहा है कि हमारे साथ गाली गलौज कर रहे हैं, हमें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। तो मतलब ये लड़ाई क्या अभी लंबा चलने वाला है और बॉबी पवार के ऊपर ज्यादा से ज्यादा क्या कुछ कार्रवाई हो सकती है?
बिल्कुल, इसे इस रूप पर समझ सकते हैं कि ये जो पूरा मामला है, अब ये मामला ये कह सकते हैं कि सचिवालय संघ के अधिकारियों और बेरोजगार संघ के बीच में उलझता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि बेरोजगार संघ के अध्यक्ष की तरफ से साफ तौर पर कहा गया कि जिस प्रकार से भ्रष्टाचारी अधिकारियों को संरक्षण देने का काम शासन के अधिकारी यहाँ पर कर रहे हैं।
हम्म
उन्होंने यू पी सी एल में ये कह सकते हैं कि जो यू पी सी एल के एम डी हैं उनके सेवा विस्तार को लेकर पूरी बात यहाँ पर कही है। उन्होंने कहा है कि पूर्व में भी यू पी सी एल के एम डी के जो भ्रष्टाचार है उन भ्रष्टाचारों का पूरे सबूत के साथ देने का काम उनके द्वारा सचिव को यहाँ पर किया गया था, कार्रवाई की मांग की गई थी, लेकिन उनके खिलाफ कोई कार्रवाई यहाँ पर नहीं हुई। उनको उनको सेवा विस्तार देने का काम यहाँ पर किया जा रहा है। सेवानिवृत्ति के बाद उसका वो लगातार विरोध यहाँ पर कर रहे हैं। और अगर सचिवालय संघ के अधिकारियों कर्मचारियों की माने तो उनका कहना है कि अनावश्यक विकास के कार्यों को लेकर जो टेंडर प्रक्रिया होती है उस टेंडर प्रक्रिया को लेकर दबाव बनाने का काम उनके ऊपर किया जा रहा है, जो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सरकारी कार्यों में बाधा किसी भी प्रकार से बर्दाश्त नहीं होगी। इसीलिए उनकी तरफ से मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव से ये मांग की गई है कि जो आरोपी व्यक्ति है उसके खिलाफ कार्रवाई यहाँ पर की जाए। लेकिन अभी तक की जो स्थितियां निकल के सामने आई उसमें कहा जा सकता है कि पुलिस की तरफ से बॉबी पवार से संपर्क जरूर किया गया, लेकिन अभी बॉबी पवार के कोई बयान यहाँ पर नहीं हो पाए। उनके खिलाफ जांच पुलिस आगे क्या कुछ करेगी आने वाला वक्त बता पाएगा, लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि पुलिस की तरफ से जो प्रभावित लोग हैं, जिनकी तरफ से शिकायती पत्र दिया गया, उनका मेडिकल और उनकी जो उनके जो बयान है उसको रिकॉर्ड करने का काम पुलिस की तरफ से किया गया है। जी
हम्म।
अब हम एक चीज जानते हैं कि एक जो जो जिलाधिकारी होता है, मतलब जिले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है और आ, बड़ी जिम्मेदारी होती है उसके ऊपर, लेकिन उसके ऑफिस में इस तरीके से घुसना, और अगर जैसा कि आ, कल जो घटना हुई, अगर इसमें जरा सी भी सच्चाई है कि गाली गलौज करना या फिर बाहर देख लेना, जान से मारने की धमकी देना, अगर इस तरीके की कार्रवाई की जा रही है, और हम मुख्यमंत्री को भी जानते हैं कि मुख्यमंत्री की छवि ऐसी है कि अगर लापरवाही हुई, चाहे वो अधिकारी हो या कोई भी हो, अगर वो राज्य की बढ़ोतरी में अगर बाधा बनता है तो मुख्यमंत्री की तरफ से धारा प्रवाह कार्रवाई भी हमें देखने को मिलती है। अब सवाल यहां यह फंस जाता है कि एक तरफ आई ए एस एसोसिएशन इनसे शिकायत कर रहा है, उधर बॉबी पंवार कह रहे हैं कि ऐसा कुछ हुआ नहीं है। क्या अभी मुख्यमंत्री की तरफ से इसलिए भी कार्रवाई नहीं की जा रही क्योंकि सामने उपचुनाव है, इसलिए भी कार्रवाई नहीं की जा रही है, या आ, सही समय या सबूत का इंतजार किया जा रहा है?
देखिए, दोनों ही चीज इस पर अभी तक की जो निकल कर सामने आ पा रही है वो यही है कि अभी तक बॉबी पंवार के बयान दर्ज नहीं हो पाए हैं।
हाँ,
अगर पुलिस की तरफ से उनकी गिरफ्तारी यहाँ पर की जाती है तो फिर प्रदेश में एक बार फिर जो पुलिस की जो मुश्किलें होंगी वो बेरोजगार संघ की तरफ से और बढ़ती नजर आएंगी, क्योंकि पूर्व में भी बॉबी पंवार की जब जब गिरफ्तारी पुलिस के द्वारा यहाँ पर की गई है, बेरोजगार संघ की तरफ से उग्र आंदोलन यहाँ पर किया गया है, जिस पर सरकार को भी असहज होने की स्थिति यहाँ पर नजर आई है और पुलिस प्रशासन को भी कड़ी मशक्कत यहाँ पर कानून व्यवस्था बनाने में करनी पड़ी है।
हम्म, बिल्कुल,
इसलिए इस समय पुलिस प्रशासन जांच की बात तो जरूर कर रहा है, लेकिन जब तक बॉबी पंवार के बयान दर्ज नहीं हो जाते पुलिस आगे की कार्रवाई करने से बचने का काम यहाँ पर कर रही है। और दूसरी तरफ जिस प्रकार से आई ए एस एसोसिएशन की तरफ से अब एकजुट होने का काम यहाँ पर किया जा रहा है, तो ऐसे में समझा जा सकता है कि अब लड़ाई साख के सवाल की हो गई है। और जिस प्रकार से अब बॉबी पंवार के द्वारा संबंधित सचिव के कार्यालय में घुसकर ये बातचीत यहाँ पर की गई है, उन चीजों की सच्चाई क्या है ये अभी तक खुल के सामने नहीं आ पाई। जांच के बाद उसका विषय सामने आ पाएंगे, लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि इस समय पुलिस की दोहरी मुश्किलें यहाँ पर बढ़ती नजर आ रही है।
हम्म, ठीक है अभय, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए और खबर पर जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए। तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से आई ए एस एसोसिएशन ने मुलाकात की है कि कल जो कुछ भी हुआ उसको लेकर कार्रवाई की जाए, और बात यहीं पर थमती हुई नजर नहीं आ रही है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। अगली खबर देहरादून से है, जहां मुख्य सचिव राधा रतूड़ी से सचिवालय में उत्तराखंड आई ए एस एसोसिएशन के अध्यक्ष आनंद वर्धन सहित सभी सदस्यों ने मुलाकात की और छह नवंबर दो हज़ार चौबीस को शासन में तैनात वरिष्ठ I P S अधिकारी के साथ हुई घटना से अवगत कराया। मुख्य सचिव श्रीमती मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने इस संबंध में सचिव गृह को घटना के विषय में आरोपियों के खिलाफ तुरंत और कठोर कार्रवाई और कार्रवाई करने के निर्देश दिए दिए हैं। और मुख्य सचिव ने भविष्य में इस प्रकार की घटनाओं को रोकने के लिए सचिवालय की सुरक्षा व्यवस्था का परीक्षण कर प्रभावी कार्रवाई के निर्देश दिए।
तो वहीं उत्तराखंड में बजट खर्च को लेकर हर वित्तीय वर्ष में बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, लेकिन हालात यह हैं कि पिछली बार की तुलना में इस बार बजट खर्च की रफ्तार और धीमी है। वित्तीय वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस पच्चीस में पूंजीगत मद में पंद्रह अक्टूबर तक यानी छह महीने से ज्यादा समय बीतने के बाद भी सिर्फ इकतीस सौ चालीस करोड़ की राशि खर्च की जा सकी, जबकि पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में यह काफी कम है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में पहली छमाही में अड़तालीस सौ करोड़ की राशि खर्च की गई थी। वित्तीय वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस में विकास योजनाओं के निर्माण कार्यों के लिए पूंजीगत मद में चौदह हजार आठ सौ सत्तावन करोड़ का बजट आ, का बजट का प्रावधान किया गया, जिसमें चार हजार चार सौ उन्यासी करोड़ की राशि विभागों को खर्च के लिए आवंटित किया जा चुका है। बजट खर्च के आंकड़ों पर नजर डालें तो चालू वित्तीय वर्ष की पहली छमाही में बजट आवंटन में से मात्र इकतीस सौ पचास करोड़ रुपए ही उपयोग में लाए जा सके। विभागों के माने तो वर्तमान वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही यानी अप्रैल से लेकर जून तक लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने से विकास कार्यों की गति धीमी पड़ गई।
देखिए, खनन के संदर्भ में वृद्धि के पीछे जो मुख्य कारण रहे हुए हैं उसका डिटेल विस्तृत जानकारी तो संबंधित विभाग ही दे जा पाएगा। हम लोग यहाँ पर केवल उनके ट्रेंड एनालिसिस करते हैं। लेकिन ये एक ही बात यह है कि खनन की जो व्यवस्था बनी हुई है उसमें आमूलाग्र परिवर्तन किया गया था विभाग के द्वारा और काफ़ी हद तक मॉनिटरिंग की जो एक व्यवस्था जो है वो पहले केवल विभागीय स्तर पर हुआ करती थी, उसको उन्होंने एक दो राज्यों का अध्ययन करते हुए उसको यहाँ पर क्रियान्वित किया गया है। तो इस साल में जो अभी तक जो नतीजे दिख रहे हैं वो परिणाम काफ़ी सकारात्मक दिख रहे हैं और पोटेंशियल तो हमेशा इस राज्य में खनन के लिए रहा है और आने वाले समय में भी रहेगा। और इसको स्ट्रेट अवे हम लोग कोरिलेशन एस्टेब्लिश कर सकते हैं कि हमारे यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो रही है प्लस बाहर के राज्यों में जो हमारे यहाँ खनन सामग्री जाती है, ये आंकड़े जो है वो सभी को देखने जैसे ही होते हैं। तो ऑब्वियसली पता चल रहा है कि उसमें जब वृद्धि हो रही है तो कहीं ना कहीं इसमें अवैध खनन हो रहा हो या फिर जिसका टैक्स नहीं आ रहा हो, ये सभी धीरे धीरे करके नेटवर्क में आ रहे हैं।
तो उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस के मौके पर युवा कल्याण विभाग की तरफ से युवा महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें सांस्कृतिक प्रोग्राम और पारंपरिक खेल आयोजित किए जाएंगे। नौ नवंबर से चौदह नवंबर तक देहरादून के परेड ग्राउंड में आयोजित होने वाले इस युवा महोत्सव में राज्य की संस्कृति को भी प्रदर्शित करने का काम किया जाएगा।
लोग नौ तारीख की शाम से हम लोग युवा महोत्सव राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर हम लोग युवा महोत्सव सेलिब्रेट करेंगे। ये नौ तारीख की शाम से लेकर चौदह तारीख तक यानी कि बाल दिवस तक यह यह युवा महोत्सव लगातार कार्यक्रम के रूप में हम सब के बीच में रहेगा। इस युवा महोत्सव को हम लोग परेड ग्राउंड में आयोजित कर रहे हैं और इस युवा महोत्सव में माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों से नौ तारीख को शाम से इसका शुभारंभ होगा और चौदह तारीख तक ये लगातार संचालित रहेगा। प्रथम दिन में हमारे इस युवा महोत्सव के कार्यक्रम में हमारे खासकर जो हमारे नेशनल गेम्स होने वाले हैं, तो नेशनल गेम की एक थीम भी इसमें नेशनल गेम की थीम भी इसमें मुख्य रूप से प्रभावी ढंग से रखी गई है। तो प्रथम दिन हम लोग इसमें अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों के प्रचार प्रसार और पारंपरिक खेलों का प्रदर्शन रहेगा, जिसमें हमारे मलखम, पिट्ठू और मुर्गा झपट का प्रदर्शन रहेगा। इसके साथ ही हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों से नेशनल गेम्स वॉलंटियर्स पोर्टल की भी हम लोग शुरुआत करेंगे, उसकी लॉन्चिंग रहेगी। स्पोर्ट्स साइंस की हमारी इसमें प्रदर्शनी भी रहेगी, क्योंकि अब की बार का जो हमारा युवा महोत्सव है उसके लिए जो है वो जो थीम मिली है हम सब लोगों को युवा महोत्सव के लिए, वो इनोवेशन इन स्पोर्ट्स साइंस।
तो वहीं नई दिल्ली पहुंची रेखा आर्या ने दिल्ली में केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान कैबिनेट मंत्री रेखा आर्य ने केंद्रीय खेल मंत्री का आभार जताया, साथ ही युवा महोत्सव में आने के लिए आमंत्रित भी किया। केंद्रीय युवा खेल मंत्री से रेखा आर्या ने मुलाकात की। तो वहीं देहरादून में प्रवासी उत्तराखंडी सम्मेलन हुआ और इस दौरान उत्तराखंड को फिल्म शूटिंग के एक महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में विकसित करने के लिए विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई। इसी के साथ उत्तराखंड फिल्म विकास परिषद के सी ई ओ और महानिदेशक सूचना बंशीधर तिवारी ने राज्य सरकार के प्रयासों पर प्रकाश डालते हुए बताया कि राज्य में कई आकर्षक फिल्म शूटिंग स्थल हैं जो देश और दुनिया के फिल्म निर्माताओं को आकर्षित कर सकते हैं। उत्तराखंड फिल्म नीति दो हज़ार चौबीस को लेकर चर्चा की गई और फिल्म और संस्कृति के विकास पर चर्चा का मंच क्षेत्रीय भाषाओं में फिल्मों को मिलेगी पचास परसेंट की सब्सिडी।
तो समान नागरिक संहिता के प्रावधानों के विरोध में यूकेडी कार्यकर्ताओं ने अड़तालीस घंटे का उपवास रखा और इस दौरान यूकेडी के संरक्षक त्रिवेंद्र पवार ने कहा कि सरकार उत्तराखंड में यूसीसी लागू करना चाहती है, जिसके पीछे सरकार की मंशा लोगों का ध्यान भू कानून और मूल निवास उन्नीस सौ पचास से हटाने का है। उन्होंने आगे कहा कि प्रदेश को समान नागरिक संहिता की जरूरत नहीं है, बल्कि मूल निवास और भू कानून की है। त्रिवेंद्र पवार ने आगे कहा कि सबसे पहले सरकार को इसे गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश में लागू करना चाहिए, लेकिन सरकार ऐसा ना करके समान नागरिक संहिता को प्रदेश में लागू करना चाहती है, जिसका उत्तराखंड क्रांति दल तीखा विरोध करेगा।
विरोध इसमें है कि जो यूसीसी लागू कर रही है सरकार, इसकी आवश्यकता ही क्या है उत्तराखंड के अंदर? इससे कोई बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला नहीं, बल्कि फायदे के अलावा नुकसान ही नुकसान इसमें है। और इसमें दो तीन चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा आपत्तिजनक है लगती है। जैसे एक व्यक्ति जब यहाँ आएगा और एक साल तक रहेगा, प्रवास करेगा, तो वो मूल निवासी के बराबर उसको अधिकार मिलेगा। और अवैध रिलेशनशिप, बाहर से कोई आता है यहाँ अवैध रिलेशनशिप में रहता है, तो उसके बाद उसको अधिकार हो जाता है, हमारे दादा परदादा की प्रॉपर्टी पे उसका अधिकार हो जाएगा, क्योंकि मूल निवासी वो अन्य प्रदेशों का भी होगा तो यहाँ का भी हो जाएगा। तो ये बहुत सारी चीजें इसमें खामियां हैं, इसलिए उत्तराखंड का आंदोलन इसका विरोध कर रहा है। और ये कुल कर रहा है और ये कुल मिलाकर के जो भू कानून और मूल निवास पूरे उत्तराखंड की जनता के, के दिलों में छा रखा है, उस पर ध्यान हटाने का यूसीसी लागू करना है, ये मुख्यमंत्री की योजना है। और वो चाहता है कि मूल निवास वाला मामला कमजोर पड़ जाए, भू कानून वाला मामला कमजोर पड़ जाए, लेकिन वो गलत फहमी में कमजोर नहीं पड़ेगा और मजबूती से उठेगा। क्योंकि जब वो जब वो एक साल तक यहाँ रहेगा, और उसमें ये भी लिखा हुआ है कि अगर वो राशन कार्ड की फायदा उठा रहा है, राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ उठा रहा है, केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ उठा रहा है, तो वो यहाँ का मूल निवासी हो गया है। तो ये बहुत बड़ा पहाड़ के साथ अन्याय। और आप भाई इसमें बहुत अच्छा है अगर समझते हैं तो, तो गुजरात में लागू।
तो खबर देहरादून से है, जहां वन आरक्षी प्रतीक्षा सूची में चयनित बेरोजगार युवाओं द्वारा वन विभाग का घेराव किया गया। चयनित अभ्यर्थियों द्वारा वन विभाग पर आरोप लगाते हुए कहा कि भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के और चार महीने बीत जाने के बावजूद इन बेरोजगार युवाओं को नियुक्ति नहीं मिल पाई। बेरोजगार युवाओं ने वन मुख्यालय के मुख्य गेट पर नारेबाजी और जनगीत से अपने अनिश्चितकालीन आंदोलन की शुरुआत की। युवाओं की मांग है कि जब तक वन विभाग सभी वन आरक्षियों को नियुक्ति नहीं दे देता, तब तक यह आंदोलन ऐसे ही अनवरत चलता रहेगा। आंदोलन के पहले दिन मुख्य वन संरक्षक मानव विकास संस्था और कार्मिक प्रबंधन मीनाक्षी जोशी युवाओं के बीच पहुंची, लेकिन उनके आश्वासन के बाद भी युवाओं ने आंदोलन जारी रखा।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड की रजत जयंती के मौके पर प्रदेश भर में कई कार्यक्रमों का आयोजन हो रहा है। देहरादून के रेस कोर्स के बन्नू ग्राउंड में स्वच्छता अभियान कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें सीएम पुष्कर सिंह धामी ने भी हिस्सा लिया। इस दौरान सीएम धामी ने झाड़ू पकड़कर सफाई की। साथ ही सीएम के साथ कई विधायक और कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल भी शामिल हुए। तो खबर रुद्रपुर से है, जहां पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। इस दौरान गोली लगने से बाइक सवार दो बदमाश घायल हो गए। दोनों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। रुद्रपुर के ब्लॉक रोड पर पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई और इस दौरान गोली लगने से बाइक सवार दो बदमाश घायल हो गए। पुलिस के अनुसार शुक्रवार सुबह किच्चा रोड निवासी एक व्यक्ति मॉर्निंग वॉक पर जा रहे थे और इसी बीच बाइक सवार दो युवकों ने उनसे सोने की चेन लूटने का कोशिश किया। शोर मचाने पर लोगों को एकत्रित होकर देखने के बाद बदमाश रुद्रपुर की तरफ भाग निकले। सूचना मिलने के बाद रुद्रपुर पुलिस ने घेराबंदी की और पुलिस को देख बाइक पर बदमाश ब्लॉक रोड की ओर भाग निकले, जहां पुलिस को पीछे आते देख उन्होंने फायरिंग करना शुरू कर दिया। जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने भी फायर किया और दोनों को गोली लग गई। दोनों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया।
कंट्रोल रूम को सूचना प्राप्त हुई कि एक बाइक पर दो व्यक्ति सवार हैं और उन्होंने एक महिला से चेन खींचने का प्रयास किया है। पुलिस को कंट्रोल रूम के द्वारा एक्टिवेट किया गया और आसपास के थाने, जो घटना स्थल है उसके आसपास के थानों को सूचना दी गई, जिसमें घेराबंदी की गई। रुद्रपुर कोतवाली क्षेत्र के ब्लॉक रोड पर इन दोनों बदमाशों को घेरा गया। इन्हें रोकने का प्रयास किया गया, ये नहीं रुके और पुलिस पर फायर कर दिया। जवाब में पुलिस के द्वारा भी फायर किया गया और इन दोनों बदमाशों के पैर में गोली लगी है। इन्हें हॉस्पिटल ले आया गया है। पूछताछ के दौरान इन्होंने बताया कि बरेली और राजस्थान के जयपुर में भी इन पर कई मुकदमे दर्ज।
वहीं उत्तराखंड के वन विभाग द्वारा बाबा तुंगनाथ की देवडोली को रोके जाने को लेकर उत्तराखंड कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता गरिमा मेहरा दसोनी ने नाराजगी जताई है। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रतिवर्ष बाबा तुंगनाथ की देवडोली पारंपरिक रास्ते से होकर गुजरती है। ऐसे में वन विभाग के द्वारा उस मार्ग पर गेस्ट हाउस बनने से भगवान तुंगनाथ की डोली को आगे नहीं बढ़ने दिया गया, जिस वजह से कई घंटों तक बाबा की डोली भक्तों के कंधों पर ही रही। कड़ी जद्दोजहद के बाद डोली को आगे का रास्ता दिया गया। कांग्रेस नेत्री दसोनी ने इसे सरासर वन विभाग के अधिकारियों की भगवान तुंगनाथ की शान में सरकारी हनक और अभद्रता बताया।
बिल्कुल इस तरह का एक्सेप्शनल केस जहां स्वयं भगवान की डोली जा रही है, देवताओं की हमारी डोली जा रही है, उसमें मुझे नहीं लगता कि कोई जो है वन विभाग की भूमि को या जंगलों को नुकसान पहुंचा रहा था। ये बिल्कुल हानिकारक नहीं था, कोई हानि किसी को नहीं पहुंचाई जा रही थी। तो ऐसे में ये अपना जो हनक दिखाने की आदत वन विभाग को है, पता नहीं ये कब जाएगी और किसके इशारे पर ये देवडोली रोकी गई, कैसे अपने स्तर पर इन लोगों ने फैसला ले लिया। ये कहीं ना कहीं हिंदू सनातन धर्म के अनुयायियों को, उसके मानने वालों के भावनाओं के साथ खिलवाड़ है।
तो देवभूमि समाचार में फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए IndiaVoice. नमस्कार।